हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल कुक समथिंग Tasty में, जहाँ पे आज हम Gobhi ki sabji बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। इसको हमने थोड़ा सा अलग तरीके से बनाया है फ्रेंड, जैसे हम नॉर्मल सब्ज़ी बनाते हैं ऐसे हमने इसको नहीं बनाया है। और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी होने वाली है। उसमें हमने जो घर में इस्तेमाल होते हैं ना मसाले से उन्हीं का यूज़ किया है। तो चलिए हम देखते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक गोभी का फूल ले लिया था फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं उसको मैंने अच्छे से कट कर लिया है। तो इसको हमें अच्छे से कट कर लेना है। और यहाँ पे देखिए मैंने किस तरह से बर्तन ले लिया है, आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई भी बर्तन जो आपके पास हो। और इसके अंदर हम पानी डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने देखिए इसके अंदर इसको जो हमारी गोभी थी उसे अच्छे से डुबो लिया है। और अभी हम इसको गैस पर रख देंगे और इसमें अच्छे से उबाली आने देंगे। तो यहाँ पे मैंने इस पर गैस पे रख दिया, गैस को मैंने ऑन कर दिया है। तो यहाँ पे हम इसको उबाल लेंगे, यानी कि हमें इसको अच्छे से पका लेना है। तो देखिए यहाँ पे अच्छे से उबाल आने शुरू हो गए हैं। और थोड़ी देर में हम इसको चेक करेंगे। आप इसे चेक करते रहिएगा थोड़ी देर में, क्योंकि गोभी पर भी डिपेंड होता है कि वो आपकी बारीक कटी है मोटी कटी है। तो मैं थोड़ा मोटा मोटा कट किया तो अभी तक ये हुआ नहीं है। तो थोड़ी देर में देखिए यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम जो है वो मैंने बंद कर दिया। और देखिए हमारी जो गोभी है फ्रेंड्स, ये देखिए एकदम से कट गई है ना, तो ये हमारी जो गोभी परफेक्ट पक चुकी है। तो अभी हम इसको छान लेंगे किसी छलनी में। यहाँ पे मैंने कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज़ किया है। अभी हमारा तेल गर्म हो गया, अब इसमें हम ज़ीरा डाल देंगे और ज़ीरो को हमें ब्राउन कर लेना है। तो जब तक हमारा ज़ीरा ब्राउन होगा तब तक हमें अपनी जो गैस की फ्लेम है फ्रेंड्स उसको मैं हाई ही रखूँगी। अगर लो भी कर सकते हैं आप, लो कर लीजिएगा। अगर ज़्यादा गर्म हो गया तेल तो थोड़ा लो कर लीजिए ताकि ये ज़्यादा गर्म, ज़्यादा आपके जो जीरा वो काला ना पड़े। तो यहाँ पे अभी मेरा जो जीरा था वो ब्राउन हो गया था। अभी हम इसके अंदर प्याज डाल देंगे। प्याज को भी हम हल्का ब्राउन होने तक इसी तरीके से चलाते रहेंगे ताकि ज़्यादा ना जले। तो यहाँ पे हमारा देखिए जो प्याज है ब्राउन हो गया है। यहाँ पे हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है। तो यहाँ पे हम अदरक और लहसुन का पेस्ट ले लेंगे और उसको भी हम चलाते रहेंगे ताकि ये ना जले। अदरक और लहसुन का पेस्ट हमने बाद में इसलिए डाला है क्योंकि अगर पहले डालते हैं तो ये ज़्यादा जल्दी जो है ये ब्राउन हो जाता है, तो इसलिए हम इसको बाद में डालते हैं ताकि अच्छे से पक जाए, ज़्यादा ना जले। अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का टमाटर की प्यूरी मैंने बना ली थी, तो वो मैंने देखिए यहाँ पे इसके अंदर डाल दिया, उसको हम अच्छे से चला लेंगे। और यहाँ पे हम इसको फ्रेंड्स थोड़ी देर ढक के हम अपने जो हमारा टमाटर होगा उसको थोड़ी देर के लिए हम ढक के पकाएंगे ताकि अच्छे से उसका पानी जो है वो जो है जल जाए, यानी कि सिर्फ टमाटर बचे, पानी एक्स्ट्रा ना रहे। तो देखिए काफ़ी हद तक पानी है जो है टमाटर का तो कम हो चुका है। यहाँ पे ऑयल जो है वो छोड़ना स्टार्ट कर दिया हमारे टमाटर ने। यहाँ पे हम अपने सारे मसाले डाल देंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आधा चम्मच नमक डाल लिया है, आधा चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल लिया है, आधा चम्मच ही फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे लाल मिर्ची पाउडर। और इसके बाद यहाँ पे हमने देखिए यहाँ पे आधा चम्मच हमारा जो है फ्रेंड्स वो हमने धनिया पाउडर लिया है और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा पाउडर लिया, क्योंकि जीरा पाउडर अगर आपके मसालों में ज़्यादा होगा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा, क्योंकि इससे थोड़ा अजीब सा टेस्ट आता है, तो इसलिए मैं थोड़ा कम ही यूज़ करती हूँ। अब यहाँ पे हम सबसे लास्ट में धनिया और हरी मिर्ची डाल लेंगे, उनको अच्छे से मसालों के साथ पका लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से हमें इसको मसालों के साथ पका लेना है और थोड़ा सा चलाएंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से भुन जाए, उनकी स्मेल जो है कच्चेपन की स्मेल ना आए। तो देखिए अच्छे से ये हमारा जो मसाले थे वो भून चुके हैं। अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये हमारी जो तरी होगी उसके लिए है, थोड़ा सा पानी डाला है ताकि अच्छे से ऑब्जर्व कर ले जो हमारी गोभी होगी इसको। तो अब हम यहाँ पे जो हमारी गोभी होगी फ्रेंड्स वो हम इसके अंदर डाल देंगे। देखिए सारी गोभी हमारी हम इसके अंदर डाल चुके हैं देखिए। और गोभी डालने के बाद हम इसको अच्छे से चलाएंगे और फ्लेम को आपको लो कर देना है। लो फ्लेम पे हमें इसको पकाना है ताकि लो फ्लेम पे हमारा जो पानी हमने डाला है वो ना जले और जो हमारी गोभी अब ऑब्जर्व कर ले, यानी कि नमक मिर्च वगैरह को, क्योंकि हमने इसे ऐसे ही उबाला था तो अच्छे से ऑब्जर्व कर लेगी। तो थोड़ा सा हम इसको ढक कर के इसको पका लेंगे अच्छे से ताकि मसाले अच्छे से हमारे गोभी के अंदर चले जाए। तो देखिए यहाँ पे हमारी जो सब्जी है फ्रेंड्स वो बनके रेडी हो गई है, अच्छे से हमारी गोभी ने ऑब्जर्व भी कर लिया है देखिए। तो देखिए बहुत ही अच्छी हमारी एकदम ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनी है फ्रेंड्स। अगर आप मेहमानों के लिए सब्जी बनाते हैं तो मैं आपको पक्का कह सकती हूँ बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। आप चाहे तो आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आने आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको आलू Gobhi ki sabji भी एक अलग तरीके से बनाना बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पे देखिए कुछ इस तरह की हमारी सब्जी बनी है। देखिए एकदम सूखी सूखी जैसे पसंद होती है घर में, इसमें ज़्यादा पानी नहीं है और एकदम अच्छे से जो ग्रेवी है हमारी प्याज टमाटर वगैरह की वो बहुत अच्छे से आई है। देखिए बहुत ही ज़्यादा Tasty सब्जी होने वाली फ्रेंड। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आता है तो फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी। Bye bye.